दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक व्हाट्सअप यूजर हैं तो आपको यहाँ पर इस प्रकार की प्रॉब्लम आती होगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर लिख करके आ जाता है you need the official WhatsApp to use this account, इस प्रकार के यहाँ पर लिख करके आ जाता है अगर आप एक व्हाट्सअप यूजर होंगे तो। लेकिन सबसे बड़ी गलती आपकी क्या होती है कि आप जी बी व्हाट्सअप यूज करते हैं, उन्हीं को ये प्रॉब्लम आती है। आपको हम यहाँ पर दिखा दें कि बहुत सारे लोग हमारे टेलीग्राम से ज्वाइन हुए हैं और बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही है। उनके हम comment भी देखते हैं और उनके comment साथ में पढ़ते हैं, साथ ही साथ वो भी जो स्क्रीनशॉट देते हैं या फिर कोई पिक भेजते हैं, वो सारी चीज़ें मैं उनको देखता हूँ। उसके बाद में मैं उस टाइप की वीडियो बनाता हूँ आप लोगों की हेल्प के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही है। मैं आपको यहाँ पर करके दिखा दे रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। आप उनकी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो रिक्वेस्ट है हमारी आपसे कि आप इस वीडियो के साथ में बने रहिएगा, वीडियो को कहीं पर स्किप मत कीजिएगा अगर आप चाहते हैं कि आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो। तो चलिए सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व की जाएगी। हमारे टेलीग्राम का लिंक हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से जाकर के ज्वाइन हो सकते हैं या फिर डायरेक्ट टेलीग्राम पर जा करके आपको सर्च करना है MKV TECHNICAL, जैसे सर्च करेंगे आ जाएगा, आप वहाँ पर ज्वाइन हो लीजिएगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इस प्रॉब्लम से आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले आपको यहाँ पर करना क्या है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो भी आपका थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस आप यूज करते थे, जैसे G B WhatsApp, yo WhatsApp, F M WhatsApp या कोई भी ऐसा थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस यूज करते थे, आपको सबसे पहले अपने स्मार्टफोन से उसको क्या करना है, अनइंस्टॉल करा देना है। ध्यान से हमारी वीडियो को देखिएगा और ध्यान से हमारी बातों को सुनिएगा, रिक्वेस्ट है ताकि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। इतना करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर अपने प्ले स्टोर पर जाना है इस प्रकार से, और प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पर देख लेना है कि यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है, आपको जो ऑफिशियल व्हाट्सअप होता है यहाँ पर इस प्रकार से आप यहाँ पर इसको सर्च कर लीजिएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने सर्च किया, आ चुका है। इसको मैं अपडेट कर लेता हूँ, ये अपडेट नहीं है, अगर आपने इंस्टॉल करके नहीं रखा हुआ है ऑफिशियल व्हाट्सअप को तो इंस्टॉल कर लीजिएगा। ये काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी आपका जो व्हाट्सअप है वो अनबैन होगा, यानी आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व होगी। तो चलिए अब यहाँ पर सबसे पहले हम वेट कर लेते हैं और ये अपडेट हो जाने देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा व्हाट्सअप ये अपडेट हो चुका होगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने इस व्हाट्सअप को इंस्टॉल भी करा लिया होगा। आपको मैं यहाँ पर डायरेक्ट ओपन करके लेकर के चलता हूँ। आपको इसी प्रकार से करना है, जो चीज़ मैं आपको यहाँ पर सिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप आपको सीखना है। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है ताकि आपकी जो प्रॉब्लम हो सॉल्व हो जाए। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा अगर आप चाहते हैं कि आपका जो व्हाट्सअप है आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो, ठीक है।
इसके लिए आप यहाँ पर आ जाएंगे। आने के बाद अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर ये शो करेगा। और हाँ, मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मैं भी जो भी चीज़, जो तरीका बताता हूँ वो ऑफिशियल तरीका बताता हूँ, सही तरीका बताता हूँ, लीगल तरीका बताता हूँ, ताकि आपकी जो प्रॉब्लम हो सॉल्व हो जाए। तो चलिए अब आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाता है एग्री एंड कंटिन्यू। तो आपको यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू नहीं करना है, आपको यहाँ पर राइट साइड में ऊपर थ्री डॉट लाइन दिख रही होगी, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर ये आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर करना क्या है दोस्तों, देखिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए, ठीक है। आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है हेल्प का ऑप्शन, आपको हेल्प वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना होगा और वेट करने के बाद एक प्रकार से यहाँ पर एक नया पेज जो होगा ओपन हो जाएगा। ओपन होते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाता है डिस्क्राइब योर प्रॉब्लम। तो आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना है, आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना है, बस आपको जो बोलता हूँ मैं आपको वही चीज़ करना है। तो इसके लिए अब आपको यहाँ पर करना क्या है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नीचे आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है विजिट योर हेल्प सेंटर, आपको नीचे देखने के लिए मिल जाता है। आप ध्यान से देखिएगा, आपको यहाँ पर मिल जाता है, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो नया पेज होगा इस प्रकार से यहाँ पर ओपन हो जाएगा। लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं उससे पहले अगर आप यहाँ पर कोई ब्राउजर यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर उस ब्राउजर को सेलेक्ट कर लेना होगा, तभी आपका जो न्यू पेज होगा वो ओपन होगा। जैसे क्रोम ब्राउजर आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं ताकि आपका जो ब्राउजर है वो आसानी से ओपन हो सके, नया पेज ओपन हो सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से आपका पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ मिल जाता है हेल्प सेंटर, और जैसे यहाँ पर नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। आपको यहाँ पर किसी भी ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर नीचे आना है, स्क्रॉल करके आपको यहाँ पर नीचे आना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे ही आप यहाँ पर नीचे आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे दिखा हुआ मिल जाएगा कॉन्टैक्ट अस। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा होगा आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस, आपको उस पर क्लिक करना है। और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नया पेज ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है, आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा व्हाट्सअप इंडिया। जस्ट नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा व्हाट्सअप मैसेंजर सपोर्ट। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है कॉन्टैक्ट अस का, आपको उस पर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो नया पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और जैसे आप यहाँ पर नीचे आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। अब आपको ध्यान से हमारी बातों को सुनना है और ध्यान से फील करना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पर गलती मत कीजिएगा, वरना आपका जो व्हाट्सएप है वो ओपन नहीं होगा, फिर कभी आप उसको ओपन नहीं कर पाएंगे, फिर कभी आप उसको चला नहीं पाएंगे। तो रिक्वेस्ट है कि जितनी भी देर देखें ये वीडियो उतनी देर की अच्छे से देखें ताकि आपकी जो प्रॉब्लम हो सॉल्व हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले तो आप यहाँ पर अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा। आप जिस भी कंट्री से हैं, जैसे मैं इंडिया से हूँ तो हमारे इंडिया का जो कंट्री कोड है वो है प्लस नाइन वन।
आप पाकिस्तान से हैं तो आपका कंट्री कोड है प्लस नाइन टू। इसी प्रकार से यहाँ पर जितने भी कंट्री कोड हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी को आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। आप जहाँ से हमारी वीडियो को देख रहे हैं आप यहाँ पर सबसे पहले अपने कंट्री कोड सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले चलिए मैं अपना यहाँ पर कंट्री कोड सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं इंडिया से, तो मैं यहाँ पर इंडिया का कंट्री कोड सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सेलेक्ट है ऑलरेडी, ठीक है। अब देखिए दूसरी चीज़, आपको यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको वो अपना मोबाइल नंबर डालना है जो मोबाइल नंबर आपका व्हाट्सअप बना हुआ था, जिस मोबाइल नंबर से आपका व्हाट्सअप बना हुआ था बैन हो चुका है जो नंबर, ठीक है। तो उस नंबर को आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर मैं कोई मोबाइल नंबर आपको डाल के दिखा देता हूँ, आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि कैसे क्या सारी चीज़ें करनी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल कर दिया है और आपको ध्यान रहे कि ये मेरा मोबाइल नंबर नहीं है, मैं बस आप लोगों को दिखाने के लिए एग्जांपल के तौर पर मैंने यहाँ पर डाल दिया है। तो आप इस नंबर पर कॉल मत कीजिएगा, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद में नीचे जैसे आप यहाँ पर आते हैं तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है ईमेल एड्रेस। आपको यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस देना है, यानी आपको अपनी ईमेल आईडी डालना है, वो भी सही ईमेल आईडी आपको यहाँ पर डालना है, गलत मत डालिएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कोई चीज़ आपको यहाँ पर गलत चीज़ें नहीं डालनी है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल देता हूँ, आपको मैं ईमेल आईडी डाल कर दिखा देता हूँ इस प्रकार से। यहाँ पर मैंने डाल दिया। उसके बाद में एक बार आपको नीचे फिर से सेलेक्ट करना है और आपको यहाँ पर कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर जो ईमेल आईडी ऊपर के साइड में आपने यहाँ पर डाली है उसी ईमेल आईडी को आपको यहाँ पर फिर से एक बार डाल देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर फिल कर दिया। उसके बाद में आप यहाँ पर नीचे आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपसे यहाँ पर पूछा जाता है कि आप यहाँ पर क्या यूज करते हैं, एंड्रॉयड यूज पर करते हैं या फिर आईफोन यूज करते हैं या फिर डेस्कटॉप यूज करते हैं। इस प्रकार से आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जो हैं वो एंड्रॉयड ही यूज करते होंगे। तो यहाँ पर आप जो भी सिलेक्ट कर देंगे आपका हो जाएगा। अगर आप आईफोन यूजर हैं तो यहाँ पर आईफोन पर सेलेक्ट कर लीजिएगा इस प्रकार से। अगर आप एंड्रॉयड यूजर हैं तो आपको यहाँ पर एंड्रॉयड पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नीचे आइएगा और नीचे आने के बाद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये चीज़ है, इसमें आपको यहाँ पर क्या लिखना है, कैसे लिखना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा और हमारी स्क्रीन पर भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। आप उसको कॉपी कर सकते हैं, सेम टू सेम आप लिख सकते हैं, लेकिन बस ध्यान रहे कि आपको वहाँ पर अपना मोबाइल नंबर चेंज करना होगा। जो मोबाइल नंबर मैं यहाँ पर डालूंगा उस मोबाइल नंबर को आपको नहीं डालना है, आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। तो चलिए अब सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख करके आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर आपको लिखना क्या है और सही तरीका क्या होता है, ताकि आपका जो व्हाट्सअप है वो आप यूज कर पाएँ। एक बार फिर से आपका जो व्हाट्सअप है वो अनबैन हो जाए। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर लिख करके दिखा देता हूँ क्या लिखना है आपको। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लिख दिया है कुछ इस प्रकार से। आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है और इसी चीज़ को आपको यहाँ पर कॉपी कर लेना है। जो चीज़ मैंने यहाँ पर लिख दिया है आपको यहाँ पर बहुत ही ध्यान से देखना है और बहुत ही ध्यान से केयरफुली इसको लिखना है।
ध्यान रहे कि आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर भी लिख देना है, जिस मोबाइल नंबर का आप यूज करते थे आपका व्हाट्सअप जो बैन हो चुका है उसी मोबाइल नंबर को यहाँ भी फिल कर देना है। और इस प्रकार से आप यहाँ पर एक बार फिर से देख लीजिएगा, ध्यान से देख लीजिएगा और इसको इसी प्रकार से आपको यहाँ पर फिल कर देना है। आपको हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर भी साइड में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, आप यहाँ पर इसको कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, यानी आप इसको कॉपी करके लिख सकते हैं। अब ध्यान रहे कि आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ से अगला स्टेप स्टार्ट, स्टार्ट होता है। आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना है इस प्रकार से। और जैसे आप यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर ये आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है सेंड क्वेश्चन। ध्यान रहे कि अब आपको यहाँ पर सेंड क्वेश्चन पर क्लिक करना है। मेरा ये प्रॉब्लम नहीं है इसलिए मैं यहाँ पर क्लिक नहीं करता हूँ सेंड क्वेश्चन पर, लेकिन आपको यहाँ पर सेंड क्वेश्चन पर क्लिक करना है। और जैसे आप यहाँ पर सेंड क्वेश्चन पर आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे उसके बाद में आपको एक से दो घंटे वेट करना है। आपको वहाँ से एक रिप्लाई आएगा, एक मेल आएगा, जो ईमेल आईडी आपने दिया था उसी ईमेल आईडी पर आपको वो मेल देखने के लिए मिल जाएगा कि आपका व्हाट्सअप को बैन कर दिया गया है, तो कब उसको अनबैन किया जाएगा या फिर कितना टाइम लग सकता है। और हाँ, ध्यान रहे कि आपको एक से दो वीक वेट करना पड़ सकता है, तो आप यहाँ पर वेट कर लीजिएगा वन से टू वीक्स, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में। थैंक यू एंड धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।